हेलो दोस्तों, आज की हमारी पूरी वीडियो हमारी नई घोड़ी Golden के साथ है। जब हम इसको लेके आए थे तो ये काफ़ी थकी हुई थी पर हमने इसको रेस्ट दी। आते ही बाहर वाली जो भी घोड़ी आती है उनको हम कुछ मेडिसन भी दे देते हैं, कुछ ट्रीटमेंट उनका कर देते हैं ताकि बाहर वाली किसी बीमारी का डर हमारे घोड़ों तक ना पहुंचे और उसको अलग एक रूम में क्वारंटाइन भी कर लेते हैं। जब दिख जाए कि घोड़ी तंदुरुस्त है तो उसको मेन घोड़ों में दाखिल कर देते हैं। जिस दिन से भी ये आई है इसको करीब एक महीना हमारे पास आए हुए हो गया होगा। मैं तो फर्स्ट टाइम ही इस पे राइड कर रहा हूँ।
टाइट ਕਰਨ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ। ਜੀ ਪੂੰਛੜੀ ਟਾਈਟ ਕਰਨਾ ਜਰਾ।
बैठते ही मुझे लगा कि इसकी एक अटैचमेंट ढीली है तो गहना राम जी को रिक्वेस्ट की कि उसको टाइट कर दें।
ਬ੍ਰੇਕ ਕਰ। बस बेटी बस बस। बीच में करो।
बग्गी चलाना बहुत ही ध्यान से करने वाला काम है। पीठ सवारी में आप गिर जाओगे, घोड़े को छोड़ दोगे और घोड़ा घर वापस आ जाएगा।
बस।
वैसे तो उसमें भी बहुत रिस्क है, वो आते हुए बेतहाशा भागेगा, किसी को चोट लगा देगा। मगर बग्गी वाला घोड़ा तो बिल्कुल ही एक बहुत बड़ी दुर्घटना को न्योता देने वाली बात है। अगर उसकी कोई भी चीज़, अटैचमेंट, लगाम कुछ भी ढीला रह गया तो एक बड़ा एक्सीडेंट होने का डर हमेशा बना रहता है। आज तक कई सारे घोड़ियाँ घोड़े हमने बग्गी के लिए ट्रेन किए, मगर उन सबको चलाते हुए हमें हमेशा डर का आभास रहा।
ਲੈ
वो किसी भी चीज़ से डर जाते थे या चलने में बहुत तेज़ी करते थे।
ਢਿੱਲਾ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ।
मगर ये घोड़ी Golden जो ऑलरेडी एक बॉम्ब प्रूफ घोड़ी है और ये बिल्कुल कम स्पीड में या वॉक में ही चलती है। जब आपको ज़रूरत पड़े तो आप इसको ट्रॉट करा सकते हो। आज की राइड करीब पाँच किलोमीटर की होगी, जिसमें से ज़्यादा रास्ता कच्चा होगा।
ਕਰ ਲਈ ਤਿਆਰੀ ਜੀਰੀ ਦੀ।
धीरे धीरे गुरुद्वारा साहिब से गुरबानी का जो पाठ हो रहा है उसकी मधुर आवाज़ आ रही है और एक ठंडी शाम है गर्मियों में, तो मैं और जेटी भाई इसको बग्गी में घूमने के लिए निकले हैं। और फार्म के बाहर हमारी खुद की ये पहली इसके साथ एक राइड होगी। और अगर आपके पास एक डरने वाला या बहुत तेज़ी करने वाला घोड़ा बग्गी में है तो आपके लिए वो काफ़ी टेंशन का काम रहता है, क्योंकि वो कभी भी आपको डर रहता है कि डर के बिदकेगा या पीछे हटेगा या बग्गी को रास्ते से नीचे उतार लेगा।
ਇੱਧਰ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਚੱਲ ਭਾਵੇਂ ਜਾਂ
क्योंकि हम हाईवे पे कभी भी राइड नहीं करते, वहाँ पे तो ख़तरा इससे भी ज़्यादा है। आजकल लोग अपने अपने फ़ोन को चलाते हुए गाड़ियाँ चलाते हैं और कोई ये बात नहीं समझता कि ये एक जानवर है और ये डर सकता है। वो समझे भी क्यों, जिसने जानवर पाले ही नहीं उसको जानवरों के बारे में कुछ मालूम भी नहीं होता और उसके अंदर वो एक दया का भाव नहीं होता जो एक घोड़े पालने वाले या एक एनिमल लवर के अंदर होता है। हमारे पड़ोसी गांव से हम गुजर रहे हैं, यही अगर आपके पास अनट्रेंड घोड़ा हो तो आप ढीली लगाम पे नहीं चला सकते, वो पानी को क्रॉस करते समय भी डरेगा। और हमेशा आप राइड का मज़ा कम और अलर्टनेस में ज़्यादा रहते हो। सो अब ये मन है कि आप कभी भी बग्गी के लिए घोड़ा ख़रीदो तो थोड़ा ठंडे दिमाग का घोड़ा ख़रीदिए। बेशक वो स्पीड ना पकड़े मगर आपके लिए रिस्क नहीं रहेगा। अभी हमारे पास थोड़ी सी रोड आएगी। रोड के ऊपर चलाने में बग्गी घोड़े के लिए काफ़ी आसान हो जाता है उसको खींचना, क्योंकि उसकी जो घर्षण है वो कम हो जाता है और बग्गी बिल्कुल लाइट वेट घोड़े को महसूस होती है। ये पैच करीब एक सवा किलोमीटर का ही है। जैसे ही कच्चा रास्ता आएगा हम इसको फिर वॉक पे ले आएंगे। अगर आपका रास्ता स्मूथ नहीं है तो आप ज़रा भी स्पीड करते हो तो बग्गी के लिए राइड काफ़ी बम्पी हो सकती है और आप उछल के नीचे भी जा सकते हो। कुछ लोगों ने पूछा कि इसकी Golden की क्या ब्रीड है, तो मैं बताना चाहूँगा भाई साहब मुझे इसकी ब्रीड का कोई ज्ञान नहीं है। हमने इसको ख़रीदा इसके टेम्परामेंट के लिए और इसके कलर के लिए। Palomino colour with zebra markings और डॉर्सल लाइन। धीरे धीरे जब इसके बाल बढ़ जाएंगे तो ये और भी खूबसूरत दिखेगी। और इन the mean time हमें कोई अच्छा पोनी टाइप घोड़ा दिख गया या कोई सिंधी घोड़ा अच्छा दिख गया तो हम इसको मेट भी करा लेंगे। अगर सिंधी घोड़े का कलर इसके जैसा पैलामिनो या बकस्किन हो, वैसे तो मैं बकस्किन से अब नहीं कराऊंगा क्योंकि दिलेर घोड़े के कलर ने और उसके स्वभाव ने बकस्किन से हमारा जो मोह है वो भंग कर दिया है। और जो पुरानी एक बात है कि बकस्किन हॉर्सेस और सुरंग घोड़े थोड़े मूडी होते हैं और उनमें से कोई घोड़ा ही शांत स्वभाव का निकलता है, वो बात इस घोड़े ने सच कर दी है।
ज़्यादातर लोग या स्पेशली फॉर स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो भी राइडर्स हैं, ब्रीडर्स हैं, वो ये मानते ही नहीं कि कलर के साथ घोड़े के स्वभाव का या भंवरियों के साथ या मार्किंग के साथ उसके स्वभाव का कोई अंतर होता है। मगर देसी घोड़ा और देसी रिवाज, हम लोग तो इस बात को मान लेते हैं और कई सारे तजुर्बे आपको घोड़े खुद ब खुद देते हैं। सो मेरा मानना है कि पहले हम लोग भी कहते थे कि भंवरियों पे कुछ नहीं होता, मगर धीरे धीरे अब हम लोग भंवरियों में भी बिलीव करने लगे हैं। उसका एक बड़ा कारण ये भी है कि गलत भंवरियों के घोड़े आपको बेचने भी बड़े मुश्किल होते हैं। सो बेटर है कि एक अच्छे साफ़ सुथरे घोड़े को ख़रीदें जिसको कभी भी आपको बेचना बड़ा आसान हो। अक्सर एक जवाब मिलता है कि गलत भंवरियों वाले घोड़े कौन सा रोड पे घूमते हैं, मगर ज़्यादातर गलत भंवरियों वाले घोड़े बेचारे रहते बुरे हालात में ही हैं। ये मैंने बहुत सारे फार्म हाउसेस घूम के ये तजर्बा किया है। कंबाइन हार्वेस्टर आई तो हमें रास्ता देने के लिए हम लोगों ने Golden को एक खेत में उतार लिया। एक बॉम्ब प्रूफ घोड़े का यही एक फ़ायदा है कि आप एक सुकून भरी राइड कर सकते हो, वरना तो आपके दिमाग से डर ही नहीं हटता। किसी को बग्गी के घोड़े ट्रेन करने का शौक़ हो तो एक चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें जिसका नाम है बैरी हुक। बैरी हुक एक बुज़ुर्ग आदमी का चैनल है जो कि बहुत ही प्यार से घोड़ों को बग्गी के लिए ट्रेन करते हैं। काफ़ी पेशेंस का काम है बग्गी चलाना। लोग बाग की पार्किंग सेंस इतनी ज़बरदस्त है कि जब तक वो किसी का रास्ता ना रोकें उनको मज़ा नहीं आता। और दो बार अगर आप ऊँची आवाज़ में उनको बोल भी दें तो आजकल लोगों का बीपी बढ़ा रहता है और लड़ाई का ख़तरा पूरा तैयार रहता है। और वैसे भी घोड़े वालों को आम पब्लिक कोई ज़्यादा पसंद नहीं करती। ये घोड़ी तो बिल्कुल ही बॉम्ब प्रूफ और काम है, बिल्कुल जिस जगह इसको रोका गया और ये रुक गई, ताकि गाड़ी को आराम से पास दे दिया जाए।
चलो जी चलो ਲੱਗ ਜੂ ਲੱਗ ਜੂ। ਸਿੱਧੀ ਰੱਖਿਓ। नहीं आ रहा साला पास ही नहीं।
ये आज तक की बग्गी में चलाए जाने वाली हमारी सबसे बेस्ट घोड़ी है।
उम्मीद है कि जैसे जैसे इसका दिल हमारे फार्म पे लगेगा, इसकी पुरानी थकावट उतर जाएगी और इसके एटीट्यूड में थोड़ी बहुत स्पीड धीरे धीरे आ जाएगी। तो ये एक बहुत ही खूबसूरत राइडिंग की घोड़ी, बग्गी की घोड़ी हमारे पास बन जाएगी। ये पीठ सवारी भी करा देती है। सो एक ठंडे दिमाग की घोड़ी आपके फार्म के लिए एक एसेट होती है, क्योंकि कोई भी छोटे बच्चों को या नए लोगों को आपको सवारी सिखानी हो, घोड़े का डर निकालना हो, तो एक शरीफ घोड़ी उसके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए दोस्तों, हमारी राइड पूरी हो गई है और जल्द इसकी राइड का वीडियो जो कि बग्गी के बीच में से शूट नहीं किया होगा, वो भी हम लोग आपके साथ शेयर करेंगे। Thank you very much हमारे साथ बने रहने के लिए।
ਵੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਆਪਣੀ। ਤੂੰ ਪੈਸਿਆਂ ਨੂੰ ਬੈਠਾ ਹੈ? ਉਹ ਵਾਹ ਓਏ ਤੇਰੇ। ਕਮਾਲ ਦਾ ਬੰਦਾ ਤੂੰ ਯਾਰ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਘਰੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਫੇਰ। ਚਲੋ ਜੀ।